राजस्थान के एक छोटे से आदिवासी जिले डूंगरपुर के गलियाकोट में जन्मे मनोज कुमार खटीक का नाम अपने क्षेत्र में छुपा हुआ नहीं है। उन्होंने अपने जीवन की पारंपरिक पढ़ाई क्लास आठवीं कक्षा अपने गांव से ही की। आगे अपना जीवन सोशल मिशन मानव सेवा को समर्पित कर दिया। आम नागरिक के सुख दुख में हमेशा खड़े रहते मिलते हैं। कई बार गरीब असहाय मजदूरों शोषित दलितों को अपना हक दिलवाने के लिए हमेशा संघर्ष करते। उन्होंने समाज में चली आ रही कुरीतियों को समाप्त करने में अपना जीवन लगा दिया। बाल विवाह, जातिवाद, छुआछूत, ऊंच नीच का भाव को मिटाने में अपना जीवन खपा दिया। खटीक मानव सेवा करने के साथ साथ विश्व के G-22 राष्ट्र में समरसता मंच की ओर से आयोजित पंचशील सिद्धांत वैदिक पुराण आर्यावर्त विश्व शक्ति पंचशील सिद्धांत को वैश्विक स्तर पर पहुंचाने के उद्देश्य से अंतर्राष्ट्रीय समरसता मंच द्वारा महामहिम प्रथम उपराष्ट्रपति नेपाल न्यायमूर्ति परमानंद झा पूर्व न्यायाधीश नेपाल सर्वोच्च न्यायालय काठमांडू के सानिध्य में थिम्पू भूटान में 19 से 21 जून 2024 को G-22 समरसता सांस्कृतिक समन्वय सम्मेलन का भव्य आयोजन भूटान के राष्ट्र ध्वज की अध्यक्षता में किया जा रहा है। समारोह में G-22 राष्ट्र Bharat, Nepal, Bhutan, Afghanistan, Algeria, Angola, Australia, Croatia, Finland, Tunisia, Germany, Iraq, Israel, Macedonia, Morocco, Netherland, Nigeria, Norwegian, Romania, Royal Danish, Sri Lanka, Maldives के प्रतिनिधियों को आमंत्रित किया है। अंतर्राष्ट्रीय समरसता मंच मुख्य सलाहकार Kuldeep Prasad Sharma, advocate, East West law firm, Kathmandu, Nepal ने बताया कि भूटान में आयोजित सम्मेलन भारत भूटान संबंधों का एक ऐतिहासिक क्षण है। भारत और भूटान के बीच स्थायी शांति और मैत्री होगी। पारस्परिक और दीर्घकालीन लाभ के लिए आर्थिक सहयोग को मजबूत करने और उसके विस्तार, संस्कृति, शिक्षा, स्वास्थ्य, खेल तथा विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में सहयोग बढ़ेगा। परिपक्वता, विश्वास, सम्मान और समय बूझ निरंतर विस्तृत भारत भूटान संबंधों की विशेषता है। सम्मेलन में भारत, नेपाल, भूटान की वैदिक कालीन संस्कृति का पुनरुत्थान हो, भारत पुनः वैदिक कालीन जगत गुरु के आसन पर पदस्थापित हो, भारत को सुरक्षा परिषद में वीटो पावर के साथ स्थायी सदस्यता दिलवाने के उद्देश्य से सदस्य राष्ट्रों का नैतिक समर्थन की आशा में प्रेरित अभियान अयोध्या को संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय बनाया जाए। सम्मेलन में भूटान के माननीय एवं प्रबुद्ध व्यक्तियों के सानिध्य में मनोज कुमार भगेला, मनोज सामरिया, सरदार पर्वत सिंह, श्रीमती नीता कंवर सरपंच, श्रीमती प्रेम हाडा, योगेश कुमार, दिनेश प्रसाद वर्मा, निर्मल सिंह परिहार, श्रीमती एलोरा नंदी, इंजीनियर नरेंद्र पांडे, ठेकेदार कालूराम सोनेल, दिनेश कुमार चौहान, वैद्य प्रदीप मिश्रा का रॉयल भूटान समरसता रत्न अवार्ड से अभिनंदन किया जाएगा। प्रतिभा श्री मनोज सांवरिया, प्रदेश सचिव अखिलेश भारती खटीक समाज राजस्थान डूंगरपुर द्वारा भारत की शक्ति प्रतिष्ठा पंचशील सिद्धांत का प्रतिवेदन सम्मेलन में प्रस्तुत करेंगे। Rajasthan state bureau chief Dalpat Panwar की रिपोर्ट।